सो आज जैसे ही मार्केट की ओपनिंग हुई तो काफी लोग के चेहरे में खुशियां हो गई, और खुशियां हो ना क्यों, क्योंकि कल तो भाई साहब बहुत सारा खून खराबा हुआ, उसके बाद थोड़ी सी हैप्पीनेस थी, लेकिन ना कहते हैं ना कि खुशियों की नजर लग गई, वापस वही कहानी हुई जो लगभग दो तीन दिन पहले प्रिडिक्ट की जा रही थी और सब एनालिस्ट यही कह रहे थे कि भाई साहब बच के रहना क्योंकि ये ट्रैप हो सकता है। तो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि अचानक ऐसा हुआ क्यों और अभी क्या स्ट्रेटजी हमें अपनानी पड़ेगी, कितने दिन तक ये काले बादल रह सकते हैं, क्योंकि काफी लोग जो थे कह रहे थे भाई साहब बबल बन चुका है, बहुत बुरी तरह फटने वाला है, यहां तो बहुत सारी इन्वेस्टमेंट आपको रोकनी होगी और खासकर एक इंपॉर्टेंट सेक्टर है जहां से पैसे आप तुरंत निकालो, इसके बारे में बात करने वाले हैं। और साथ ही साथ पॉजिटिव वाले बात करेंगे, ऐसा नहीं कि क्या काम है नेगेटिव खबर देना, ऐसा नहीं है। मैं तो खुद चाहता हूं कि हमेशा पॉजिटिव चीजें होती रहे, लेकिन अब क्या कर सकते हैं। तो कुछ ऐसे फंड बताने चाह रहा हूं कि जब भी मौका मिले इस फंड में टॉप अप जरूर करना, क्योंकि ये फंड रिटर्न ठीक ठाक दिए हैं। अब देखो जितने लोग आप लोग हैं सब लोग दो प्रकार के लोग होते हैं। देखो हम इन्वेस्टर हैं, इंसान हैं और फितरत होती है इंसान की, और इसमें कोई गलत नहीं है। बिल्कुल जैसे आप हो मैं भी इसी तरह हुआ करता था, कोई अलग बात नहीं है। एक होते हैं, एक ऐसा माइंडसेट होता है उनका, और एक होते हैं पॉजिटिव माइंडसेट के, एक नेगेटिव माइंडसेट के होते हैं, दो लोग होते हैं। अब देखो नेगेटिव माइंडसेट क्या होता है, क्योंकि इस समय सब कुछ हालात चल रहे हैं और ये हमारे रमजान भाई ने छोटी सी स्लाइड मुझे भेजी थी, उससे मुझे एक आइडिया मिला कि ऐसे कर सकते हैं। रमजान भाई हमारे अभी रह रहे हैं सऊदी अरेबिया में। अब नेगेटिव माइंडसेट क्या होता है, देखो कुछ लोग जो आज मेरे पास लगातार मैसेज आए, मेरा एनएवी डाउन हो गया, मेरा एनएवी सर पंद्रह का लिया था बारह हो गया। कुछ लोग ऐसे होते हैं, लेकिन वहीं कुछ लोग ऐसे होते हैं कि बोलते हैं अरे यार बहुत बढ़िया हुआ ये एनएवी तो मुझे ना कम से कम इतने में तो चाहिए ही चाहिए था। कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ कि आप इन दोनों में से कौन हो। पॉजिटिव माइंडसेट अभी भी है कि धीरज का जो बांध है टूट गया, जरूर मुझे बताना, क्योंकि एक तो कह रहा है कि नहीं भी डाउन है, दूसरा कह रहा है कि अरे बहुत अच्छी बात है, मुझे तो ज्यादा यूनिट्स मिल रहे हैं क्योंकि एनएवी का प्राइस डाउन है, मार्केट नीचे है। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी होते हैं क्योंकि देखो ये जो जो कहानी है ना ये होती है, डिपेंड करता है कि आपने MUTUAL FUND इंडस्ट्री आपने कब ज्वाइन की है। अब देखो जो ऐसे होते हैं ना कि इनके एनएवी डाउन है, उन्होंने वो MUTUAL FUND इंडस्ट्री डाउन किए, सॉरी MUTUAL FUND इंडस्ट्री उन्होंने जो ज्वाइन किए रहते हैं उनको ज्वाइन किए हुए सिक्स मंथ होते हैं, सेवन मंथ होते हैं, थ्री मंथ होते हैं। तो ये उनका माइंडसेट होता है जो बिल्कुल गलत नहीं है, क्योंकि पता नहीं था, रिसेंट लेट ज्वाइन किया, अब छह महीना, अब केवल छह महीने के बाद ज्वाइन किया, सोचे थे कि भाई साहब फूल बरसेंगे, लेकिन नहीं पता था कि यार यहां तो कदम कदम पे कांटे हैं। और जो बिल्कुल है ही भी, share market MUTUAL FUND में इतना आसान पैसा बनाना अगर होता तो सब लोग बनाते, लेकिन यहां कुछ कठिनाइयां अगर रहती हैं, देखो ऐसा वो फूल तक पहुंचने के लिए कठिनाइयां तो आपको करनी पड़ेगी। दूसरी बात है, अब ये जो लोग हैं ना जो ये थिंकिंग के साथ आ चुके हैं, सोच के साथ आ चुके हैं कि नहीं यार मैं तो इंतजार करता हूं गिरावट की। पता है वो कब MUTUAL FUND ज्वाइन किए रहते हैं, उनको हो चुके रहते हैं दो साल तीन साल। अब आप समझ लेना कि आप किस कैटेगरी के हो, और अगर उस कैटेगरी में आपको ऐसे लक्षण आ रहे हैं ना सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हम इंसान हैं, फितरत होती रहेगी हमारे अंदर। तीसरी बात होती है कि ऐसे लोग जिन्होंने रिसेंटली ज्वाइन किया है, मार्केट में अच्छी खबर, वाह मजा आ गया, ये हो रहा है वो हो रहा है, भाई साहब उछलने कूदने लगते हैं। ऐसे होते हैं जो आजकल मॉर-, आज मॉर्निंग की खबर सुन के सर बिल्कुल इतने हैप्पी इतने हैप्पी कि पूछो मत। लेकिन वहीं अगर कुछ हो जाएगा, अरे भाई साहब क्या हो गया यार, MUTUAL FUND इंडस्ट्री खराब है, बबल फटने वाला है, गुब्बारा फटने वाला है। मुझे समझ में नहीं आता कि गुब्बारा है कितना बड़ा जो फटने वाला है। अब ये लोग ऐसे बात करते हैं, ठीक है, कमेंट देखता रहता हूं मैं। अब देखो, लेकिन वहीं जो थोड़ा एक्सपीरियंस हो जाते हैं तो भाई साहब महेंद्र सिंह धोनी जैसे, हाँ भाई पता था, पता था ये होने वाला, मैं तो चाह रहा हूं करेक्शन हो, मैं तो चाह रहा हूं थोड़ा बहुत नीचे गिरे तब मैं जाके इन्वेस्ट करूं, ये सब होते हैं। तो ये आप समझ लेना कि आप निगेटिव माइंडसेट के हो, पॉजिटिव माइंडसेट के हो, दोनों हो, दोनों अच्छे हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है दोनों, क्योंकि डिपेंड करता है कि आपने कब ज्वाइन किया है। रही बात मेरी सर, तो सर कल पचास हजार स्वाहा हो गए, स्क्रीनशॉट आपके सामने है। रिटर्न जहां 43% होके खुश हुआ करता था मैं, वापस पहुंच गया 37 पे। लेकिन पता है मुझे कि ये 37 अगेन 44, 45 पहुंचने वाला है, क्योंकि कल हमने 1.5 लाख तक का लमसम लगभग कर दिया है। अब ये इंपॉर्टेंट फैक्टर ही बनता है कि आगे कितना मौका मिलेगा, लेकिन रिटर्न्स निगेटिव पॉजिटिव होते रहेंगे, जो आपको मैसेज में लगातार देना चाहूंगा। और ज्यादा खुश भी नहीं होना है, बस मौके की तलाश करना है, क्योंकि आने वाला समय बहुत ही क्रूशल हो सकता है। उसके पीछे कहानी क्यों है, मैं आपको ना डाउन जोन्स के बताना भूल गया, क्योंकि अगर हम सेंसेक्स की बात करें सर, मार्केट आज बढ़िया अच्छा खासा, अगर मार्केट की बात करें सेंसेक्स की, तो सर आज एक सौ छियासठ पॉइंट नीचे गिरा। ये तो मार्केट की कहानी रही, लेकिन रिकवरी बहुत शानदार रही, ऐसा लगा कि अच्छा खासा मार्केट ऊपर जाएगा। सर कहानी बात करें डाउ जोन्स की बात करें, ये देखो, ये जो डाउ जोन्स है सर, डरावने वाली चीज है तो ये है 1033 पॉइंट नीचे चल रहा है ये अभी 1033 पॉइंट नीचे है। वहीं नैस्डैक की बात करें सर, यूएस की कहानी है, नैस्डैक की बात करें तो लगभग 576 पॉइंट नीचे है। इंपॉर्टेंट फैक्टर है यहां की जो हम बात कर रहे थे रिसेशन की, रिसेशन की अभी भी वो डेटा क्लियर नहीं आया है। सरकार की बात करें, यहां यूएस गवर्नमेंट की बात करें, दे आर नॉट श्योर कि ये डेटा कितना गड़बड़ हो सकता है, ऐसा पता चला है। अब जो लोग यूएस में रहते हैं उनसे मुझे बात हुई, अ, अनीश जी हैं हमारे, उनके उनसे माध्यम से पता चला कि सर ऐसा इतना यहां कुछ नहीं है जितना इंडियन मीडिया इतना फैला फैला के बता रही है। तो इन चीजों को लेके अब देखो क्या सच है क्या गलत है नहीं पता, लेकिन ये तक मुझे मालूम है कि अगर वहां की पब्लिक ये क्लियर कह रही है कि देखो सर इतना ज्यादा इशू नहीं जितना ज्यादा कहा जा रहा है, तो मार्केट रिकवरी के चांसेस बहुत तेजी से होंगे। तेजी से होंगे मतलब क्या हुआ, अगेन अगेन मौके की बात करूंगा, और ऐसे मौके पे मैं यही कहूंगा कि कुछ ऐसे फंड हैं जिनको आप कभी छोड़ना नहीं, और अगर आप छोड़ते हो तो सर समझ लो बहुत बड़ा मौका आप हाथ से गवाते हो। तो ये फंड तो लेना है, बट क्या नहीं छोड़ना है उसको ध्यान रखना। पहले हम बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फंड जिसमें आप लगातार टॉप अप करते रहो, क्योंकि अगर इस फंड का रिटर्न देखोगे बहुत अच्छे रिटर्न्स हैं। HDFC mid cap fund की बात करें, मिड कैप कैटेगरी का फंड है, रिटर्न की बात करें लगभग 24% का रिटर्न अभी भी मिल रहा है। मिड कैप लॉन्ग टर्म अच्छा सा होल्ड कर सकते हो और इसका रिस्क है, रिस्क भी ज्यादा नहीं है। सेकंड बात करते हैं sir Motilal Oswal mid cap fund. देखो ये मेरे रिकमेंडेशन वाले फंड है, आपको लेना है लो, नहीं लेना हो तो नहीं लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कुछ लोग बोलेंगे सर पर्सनल ओपिनियन बोलते हो फिर मना मना कर। देखो कुछ चीजें नहीं बोली जाती, इन चीजों को समझो आप बात को। अब देखो लोगों का इशारा काफी है, उसके हिसाब से आप इसको पिक कर सकते हो, नहीं पिक कर सकते हो। अगेन फंडामेंटल देखना बहुत जरूरी है। अगर मैं अगर लेना चाहूं तो मैं इसी में निवेश करूंगा, मैं तो आपको क्लियर बोल रहा हूं, बाकी आपकी मर्जी आपको क्या करना है। Motilal Oswal mid cap fund again गिरावट आती है तो मैं टॉप अप इसी में करूंगा। टॉप अप के साथ साथ मैं कोशिश करूंगा कि और भी मिड कैप कैटेगरी के जो इंडेक्स फंड है, जैसे क्वांट जो वो क्वांटम फंड जो की बात करते हैं, उस फंड में निवेश अपन कर सकते हो। एसबीआई कॉन्ट्रा की बात करूंगा, ये भी एक क्वांट्रा प्रकार फंड, इसमें भी निवेश कर सकते हो। एक्सिस मिड कैप फंड की बात करूंगा, quant large cap fund, large cap category में दो तीन फंड है जो मुझे ठीक ठाक लगते हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट इंडेक्स में मोमेंटम फंड की बात कर रहा था, मोमेंटम फंड को आप डेफिनेटली कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारे फंड है, इनकी कैटेगरी में निवेश करना, कितना अमाउंट निवेश करना है, और अगर आपको पोर्टफोलियो वगैरह बनवाना हो तो डिस्क्रिप्शन में मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, व्हाट्सअप कर सकते हो। बहुत ही बेसिक कंसल्टेंसी चार्जेस हैं, आपको पोर्टफोलियो लगभग सेवन, सिक्स टू सेवन डेज में आपको बन जाएगा। बाकी जिनको अर्जेंटी चाहिए तो उनका अर्जेंटी का अलग वगैरह चार्ज है, तो वो देख लेना आप लोग। ये पहली बात हो गई। मैं ये पूरा इवेंट जो हो रहा है ना, इसको तीन हिस्सों में अगेन डिवाइड कर रहा था, जैसे मैंने बजट को डिवाइड किया था। अगेन पहला हमने थर्टी परसेंट लगातार इन्वेस्ट कर दिया। आज मैंने किसी को सलाह नहीं दी, कुछ भी निवेश करने का मौका ही नहीं था बिल्कुल। और जब तक मार्केट नीचे गिरा तब तक वो तो निकल गया था समय, क्योंकि मार्केट प्रॉपर रिकवरी किया है, देखा जाए मतलब नीचे आया है लगभग एक बजे के राउंड, तब तक आप निवेश भी करते तो आपको एनएवी आज की मिलती नहीं, ठीक है। तो जब भी अगर कल मौका मिलेगा आपको निवेश करने का तो डेफिनेटली बारह साढ़े बारह के पहले करना। और इसीलिए मैं लाइव नहीं आया था क्योंकि सिचुएशन ठीक ठाक दिख रही थी। लेकिन दूसरा फेज, दूसरे फेज के लिए रेडी रहो। कल बुधवार है, जैसा मैंने बोला था कि सर ये वीक बन सकता है पैनिक, लेकिन देखो एज ए रिटेल इन्वेस्टर हमें पता है लॉन्ग टर्म में सारे म्यूचुअल फंड्स जो अच्छे फंडामेंटल हैं वो रिटर्न अच्छा देते हैं। बस आपको इसको स्टक रखना है, खुद को रोकना है, इमोशनल कुछ भी डिसीजन नहीं लेना है। तो अगेन 25% कल डिसीजन हो सकता है। Last but not the least, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो लगातार आप कमेंट सेक्शन में मुझे पूछते हो, क्या सर यहां पीएसयू फंड से निकल जाएं? मैं आपको तो नहीं बोलूंगा, कुछ सलाह आपको नहीं दूंगा, लेकिन अगर मैं अपने आप की बात करूं तो मैं नहीं निकल रहा हूं। देखो आप निकल सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन मैं कोई भी पीएसयू फंड्स, चाहे आप एसबीआई पीएसयू की बात करो, आदित्य बिरला सन लाइफ पीएसयू की बात करो, मैं नहीं निकल रहा हूं सर, मैंने होल्ड करके रखा है इसको, क्योंकि कहीं ना कहीं उम्मीद लग रही है कि पीएसयू stocks वापस तेजी से भागेंगे। कब भागेंगे नहीं पता, लेकिन उम्मीद है कि भागेंगे। इसके हिसाब से मैंने होल्ड करके रखा है। ये मेरा डिसीजन है सर, आप चाहो रख सकते हो, अगर आइडियली बोला जाए तो नहीं करना चाहिए, बाकी मर्जी आपकी। सेकंड चीज बात करते हैं, बहुत सारे लोगों ने रिसेंटली स्मॉल कैप से इन्वेस्टमेंट शुरू की है, रिसेंटली चालू की है और उनको नेगेटिव रिटर्न मिलना चालू किए हैं। सर मैं कहूंगा कम से कम मिनिमम थ्री इयर्स आपने एक ऐसी नौका ली है जो आपको बीच बीच में लगेगा कि भाई साहब डूब सकती है, ठीक है। आप एक ऐसी नाव पे सवार हो, स्मॉल कैप को मैं यही कहता हूं, आप एक ऐसी नाव पे सवार हो जो आपको लगेगा अरे यार अरे गिर सकता है, टूट सकता है, गिर सकते हैं, लेकिन अगर आप टिके रहे अच्छा रिटर्न बनता है। मैंने लोगों के एक एक करोड़ के पोर्टफोलियो देखे हैं और डिजाइन भी किया है, बताया भी है लोगों को। तो आप सोचो कि यहां मिनिमम आपको ध्यान रखना होगा, मैंने बता दिया, बाकी सर डिसीजन आपका है। और एसआईपी क्लोज तो बिल्कुल नहीं करना, ये तो भाई साहब थंब रूल है, बिल्कुल नहीं करना। जो करेगा सच बता रहा हूं आप गलती कर जाओगे, प्लीज मत करना। और last but not the least, कुछ इंपॉर्टेंट डिफेंस फंड है। आप बोलोगे संदीप भाई आप बेच रहे हो क्या, उसको सेल आउट करो। मैं कह रहा हूं नहीं बेच रहा हूं, मैं उस पर लगातार इन्वेस्ट और कर रहा हूं मैं, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। बाकी सब कुछ क्लियर, सब कुछ डिस्क्रिप्शन में मेंशन हो गया है, आपने देख लिया होगा, सारे स्लाइड में मेंशन है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, आशा करता हूं वीडियो पसंद आई होगी। और यस, कुछ भी गलत कदम ना उठाना, कुछ भी अपडेट रहेगा तो हो सकता है मैं शाम को लाइव भी आ सकता हूं, राइट। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, बाय बाय, टेक केयर, जय।